अलो एब्रीवन स्वागत है जी डॉड़ा साड़े यूट्यूब चैनल सर्व स्ट्रडी क्लासस देपर आज अपा करन जा रहे हैं जी अपने पंजाबी दे बहुत ही परसे दवारतकार किरपाल सिंग कुम्मन जीड़े करपाल सिंग को मन है इनने देश वांड़े नल सबंदत इतिहासकारी करंदे विच बहुत ही बढ़मुला जोगदान देता है देश दी वांड़े की कारण सी ये उदे पिछे किडिया नीतियां सी इस चीज़ दा सारे दस्तावेज एकठे करके इतिहासकारी करंदा सेरा चिड़ा है तैना टेया जिते वी अपने को ले करपाल सिंग को मन्दा नाम उन दा है उसे तुमसे थियांद देविच रखना है केना ने देश वांड़ देञां सबंदत देश दास्तावेजा नों अकठे कीता है तेश वांड़ दी ये इतिहासकारी है उता काम जेड दवी ये पाटने किरपाल सिंग को मन ता देखो फ्रापां कर देया ना वरे जडी महत्व पुर्ण जान कर यह उनू हासल के करपाल सिंग को मन किमें दिनन दी विचारता रसी किमें दनना दा जीवन सीगा ता देखो जी करपाल सिंग को मन बारे सब तो बहला पर डिसकस कर द मान दा जनम होंदे जी उन्नी सो चौवी देविच तेना दा देहांत होंदे जी दो हजार उन्नी देविच ठीक है जी ता जनम इना दा एक जनवरी उन्नी सो चौवी है देहांत इना दा सत मेई दो हजार उन्नी है जड़ना दा जनम स्थान है वो अपने कुल है गया जी गु वांड दे इतिहास कारी कीती है वो दे विच एपॉइंट भी मन्या जान दे के इनने तां इतिहास कारी नो इनना बाखुबी नवाया है क्योंकि इनने जड़ा मतलों वांड दा दर्द खुद हंडाया गा एक खोद उद्रों पाकिस्तान वालों गुजरावाला तो उजड के आई सिगे ठीक है जी तो मतलो आंतों बाद दिल्ली आके रहे है शनार्थियां दे केंपां दे विच भी रहे है वो सारा जड़ा दुखांत है वंड़ दा उन्हों इन्ना ने आप दे मतलो हड़ी हंडाया है ताकर के नने इन्नी वदी अतिहास करी जड़ी है कीती है इन्ना दे बारे एक खोदे है टिपनी कर दे आवदी हत्यास करी दे बारे यां कहलो ही देश वाट दे दुखांत नो भ्यान कर दी तिपनी ओ कहन दे है के बेशक मेरा सरीर दिल्ली विच है प्रंतु मेरी रू गुजरांवाला विच ही है ठीक है जी इन्ना दी बहुत दे जी 2019 विच तै जी इन्हें दी कबर भया वू चंडी घर दे विच बनी हुई है नेक्स्ट अपड़ डिसक्श कर दे हैं जी इन्हें दा काल ते प्डा काल ते प्डा तुसी जान दे हूं के हरेख वारतक कार दे हरेख लेखक दे बहुत इंपोर्टेंट हुन दे है काल ते पढ़ा दे विचो कोईशन जड़े और अकसर ही बुच्छे जन दे है तो तो उन्हों पता ही है कि करपाल सिंग क सेल ने जड़े इतिहास करा दी या वारत करा दी वांड काल दे सामना कीती है ते रजिंदर सिंग सेखों जड़े अपने पंजाबी दे विद्वान अनने पढ़ा दे सामना कीती है तो जड़े करपाल सिंग को मनने या अपने कुले नवीन काल देने ठीक है जी जड़ा पढ़ा अपने कुले नदा तीसरा तीजे पड़ा दे जिडे हैगी नहीं वारत तक का रहा है आसे ये ना बरे इंपोर्टेंट जान करी तुसी याद रखनी है नेक्स्ट आपा देख दें जिडे ना बरे हुर महत्बुरन जान करी तो आपने को ले फर्स्ट पॉइंट आए अंदे जी पंजाब दी वंड दे हंडाए दुखनू शब्दां दा रूप देन वाला लेखे के जड़ी पंजाब दी वंड हुई है तो उस दर्दू इनने खुद हंडा आया है क्योंकि खुद गुजरा वाला तो जड़ के पापारत दे विच दिल्ली दे विच आई है जड़ी पंजाब दी वंड दे हंडाए दुखनू शब्दां दा रूप देन वाला लेखे के उनना दे पिछ जो भी उनना दी वंड़ दे कारन सी जो भी अंग्रेज नीत्टिंगा सी लोकाँ दे विचवीच चीज सी कि लोकाँ दे विच देश वंड़ ना स्मदध कुश ओर चल रहा थे पर एक्चली दे विचए ढ़ पार बिगुल दोग के जलागी है उनने पंजाब दी वंड दी जड़ी इतिहासकार यह उन्हों दस्ता वेजांता रूप चड़ा है नेक्स अप देख देए इननु देशनु वंड नू ब्यान करने वाले पहले इतिहासकार क्या जानता है यह बहुत इंपोर्टेंट है जी कि देश दी वंड देश दी वंड अगला पांट देख देए अपना दे साहितिक जीवन दी शुरुआत इनने गितुगीती है ता उन्नी सो पंजादे विच इतिहासकार यह बंड देश दी वंड दी वंड देश दी वंड नू ब्यान करने वाले तो कि रपाल सिंग कुमन ने अगला पांट देख देख तो इनने गितुगीती है ता उन्नी सो पंजादे विच इतिहासकारी अतिसाहितिक जीवन दी शुरुआत प्रफेसर आफ रिसर्च देवजूं आमरे सर्ख खालसा कौले तो कीती है कि अगर कोई लेख कया आया कोई वार्त का रहा है तो वो बंड रेचना कर रहा है तो मोटिवेशन जरूर हों दी है तो जिए अपने कुल किरपाल सिंग को मन ने पंजाब देश वंड दी इतिहास करी कीती है तो उदे पिछे भी इना देक मॉटिवेशन मिली है ना नू तो मॉटिवेशन नू पाई वीर सिंग तो मिली है एक खोदे इस बारे लिख दिया है कि देश वरन बारे लिखना चोंदै सबाitely देश वन्ड बारे लिखना चॉदे नहीं तो उनना दी प्रेर ना तो बाद इतिहास करी दा काम शुरू कीता है इनने खुद भी इन्हों हंडी हंडा है ते बाद देवेचे शर्णारती कैमपा देवेचे जाके लोकानों मिले है उन्होंने बुला के अतना कीते हैं जड़े के अपने कुले पीड़त लोको दरों उचड़की आई सीगे तो देनार सपंदत इत्यास क जानकारी है जी पंजाबी युनिवस्टी पट्याला देवेचे इनने की काम कीता है मौकी कत्यास दे बाननी रहने है इवी बुच्छा जा सकत है कि पंजाबी युनिवस्टी पट्याला देवेचे मौकी कत्यास दे बाननी कौन रहने किरपाल सिंग कुमन केड़ी देवेचे नहीं जोगदान दिता है यह अपने कुल एशियाटिक सुसेटी आफ कलकॉता दे अत्यास ते आर्कियोलाजी विपाग दे सेक्ट्री रहे हैं सेक्ट्री हों दे नाल नाल मेंबर आफ गवर्निंग कॉंसल वी ही रहे ने यह चीज़ां तो सी याद रखनी है पेप दो पूराँ उपाधियां हों मिली हैं तो देखो केडियां केडियांने तब पंजाबी युनिवस्टि पटे आला वल्लो इन्हान केडि उपाध्दी मिली है डॉक्टर ओफ लेट्रेचर दी पुछा जा सकता है कि पंजबी उनिवस्टि पते आला वलो डॉक्टर ओफ लिट्रेचर दी पते आला वलो इस पेस दो पर चिने भी अपने को ले पॉइंट्स ने तुसे ने नो त्यांच रखना है घैंडें ने की की काम कीते है पंचाबी इन्विस्टी पटे आला दे मौकी कितियास दे बानी, एशियाटिक सुसेटी आफ कॉलकाता दे अतियास दे आर्की लॉजी पाग दे सेक्टरी, डॉक्टर ओफ लिटरेचर दे पादी मिली है, परफेसर ओफ सिख सम्धिय पादी वे नणों मिली है गी है, तो देख दियां जी अपपा गेन बारे हूर मात पूर्ण जानकरी, एश पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉन्टेंट है, कि एश पॉइंट दे विच, उन्नी सो बाट दे विच, पंजाब दे तत कली मुख मंत्री परताप सिंग कैरों ने पंजाबी दी वन्ड सबंदी दसता वेज partido करंडी ले अंगलैंड बिज्या, यह जहे वारतक कार है, जड़े बुख मंत्री दे कैन दे उपर, पंजाव दी वंड दे दसता वेज गठकारंदेली इंगलेंड गई है बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है तो उन्हों पुछे जा सकता है कि केड़े वार्तकार है जड़े इतिहास कारी दिना सुबंदत वदेश यात्राजिनने कीती है तो अपने कुले किरपाल सिंग को मनने तो फिर इननने इंगलेंड दे विचे जाके गी कम कीता तो इंगलेंड दे विचे आके इननने कीता है गए इंगलेंड विचे इननने छे महीने अजहे अंग्रेज दकारियानल मुलाकाता कीती है जड़े वंड़ दे लिए जुम्मेवारसन जा फिर उन्हा देनल सबंदत सीगे तो उथे अंगलेंड चलेगे मुखमंतरी प्रकताप सिंग कहरों दे कहां ती तो उथे जाके इन्हाने जड़े देश वंड़ देनल सबंदत जड़े अंग्रेज अधकारी सीगे उन्हा देनल मुला काता है कि तो उथे जड़े वंड़ दे असल दस्तावेज असल नीत ते उन्हानों समझे आगा तो फिर उन्हा तो तो ते आसकारी करके जड़े पस्ते का ओ लिखी है ठीक है तो किड़े इंग्रेज अधकार यानों मिले है यह पेपर पुछा जा सकता है पेपर दे पॉइंट अफ यू तो इंपोर्टन कोश्चन है तक किड़े इंग्रेज अधकार यानों मिले है माउंट बेटन एंड रेड़ क्लिफ यह दो लग लग पर्षन ने दोना तुसी याद रखना है माउंट बेटन प्लस रेड़ क्लिफ ठीक है जी फिर अनग्लेंड यह दो शेमी ने लाए उते हैं माउंट बेटन ते रेड़ क्लिफ नों मिले तो दो बाद इनना ने आके के पुस्तक लिखी है जीडिके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन एंग्लेंड तो वापस आके उनने पंजाब दी वांड दे चोनवे दस्तावेज ना दी पुस्तक लिखी बहुत इंपॉर्टन बस्तक है उननी सो बाट दे विच लिखी गई है पंजाब दी वांड दे चोनवे दस्तावेज ताहिए करपाल सिंग को मन ने लिखी है त्याव दी वदेश जातरा तो अंग्लेंड जान तो आके उथे इंग्रेज अतकार गनों मिलन तो बाद लिखी है ठीक है एक वांड देनाल सबंदत इतिहास कारी देनाल सबंदत इननने एक वोर जेड़ा है मात पुरुन कम कीता है ए फिर इस तो बाद क्योंकि इनननों पाई वीर सिंग तो प्रेरना मिल गी सीगी क्या पनुतियास करी करनी चाहिए उदू बाद इननने पंजाब दी व लिए ँड़ा बतान्यां गयी है अभी टान पुछा जा सकता है कि अंग्लैंड जाके ने किड़े अंग्रेजदकार्वियन मिलियाते बरतानीया देवेच जाके लिए उंग्लैंड गई है उत्टे है मांट बैटन ते रैड़ गलिफ नू मिले ने जदूए आपने कॉल याद रखने तो पेपर दे पाइंट फ्यों तो पूछे जा सकते हैं इंपोर्टेंट है उन्ना नो मिले देश बंड स्वंद्री डूंगियां विचारा इनना देनल कीती हैं यह दोनों पॉइंट उसी याद रखने पेपर दे पॉइंट फ्यों तो पहुंचा दा अफर तर स्की हो थो उन्देश बंड वांद्र संबंद लखेशनी अध्या रिकार्डवा कीता हैं इनना दे जड़ी संपूरन जड़ी नने रचना कीते हो दी शयने किए थे शयली किरें तो दी शयली अपने कूल रही अझी अध़र सम्झस पर संब ने यह बहुत थो आपने कोक्ति है mamma one of honey div अप्षे नाम याद रखनी है तरफ अपने कोड़ रचना है्गी श्री गुरु नानक परकाश ओत्याकश परिखे़ दू जी नादि रचना है की जी महाराजा राजीत सिंह्ग जीवनते का लणा चोथी नदी रचने जनम सखी प्रमप्रा अतिहासिक दृष्टी कौन तो जड़ियां बुक्स तो नो इते देख रही हैं सारे दें सारे बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है कोई भी बुक्स तो नो पेपर दे विच पुछी जा सकती है वैसे इननी अरचनामा होर भी हैगी है पर पेपर दे पाइंट आप वी तो जड़ियां बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट ने उननों मेथे नोट कीता हुए हैगे ते इनना दे नाम तो उसी चंगी तरह याद कर लेने है जड़ा जनम साखी है जनम साखी ते इनना ने होर भी बहुत कम गीता है इनना दे जनम साखी जमे पंजाबी जनम साखी परंपरा जनम साखी गुरु नानक मोहर दास मेहर बान ये जनम साखी यावी इनना दिया मिल दिया है है ते पर जड़ी आप उस्ते के ना दी साखी यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है जनम सखी प्रम्परा इत्यासिक द्रिश्टी कुंतु इद्वाद एक ना अनुवाद मिल दें फिफ्त कि है गया सिख तरम गुरु सहबान पवित्तर रचनामा ते रचनाकार दे दिन वादत पुष्त है बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि ए जिड़ा सिक्स अपने को लेद नमर बुक के ना दी पंजाव दाबटवारा अते सिखनेता बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है यह पूरी तरह में हाइलाइट कीती हुई है सारी है बुक्से इस बुक दा तुसी परकाशन साल भी याद रखना है ते नाम भी याद रखना है पंजाब दा वटवारा अते सिख नेता उनी सो बहत्तर इस वी दे विचे परकाशन थूंदी है इस बुक नो तुसी बहुत चंगे तरिक के दिना याद कर लेने हैं सेवंत पॉइंट दे वि अरी कवियों न दे विचों किसे कवी दा नाम है कंकन त्यन्या ने कंकन कवी दी रचना से संखेफ दास गुरु का था उतारा कीता है कि थो लेपि पाकिस्तान तो लेपि किनई युषि देविच 25 देविच तापा कह लएक sok पाकिस्तान कई था ने कंकन कवीदी रचना सेगी संखेप दस गुरू का था उन्हों पार्त दे विचले आके संपादत कीता है यह ना दे नाल सबंदत बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है त्या जड़ी सिक्स बुक है पंजाब दा बटवारा ते सिखनेता यह ना दे बहुत जादा इंपोर् देखो जिननों किड़े किड़े सनमान मिले हुए ने तस अब तो पहला पहला अपने कोले ननों सनमान मिल दे जी चीफ खालसा दिवान श्री अमर सर ने दो हजार दो देविचे सनमाने कीता है दिल्ली गुर्दवारा प्रबंद कमेटी ने दो हजार देविचे ननों सनमा ने दिए एंड नेक्स्ट अपने कोले की है गया श्रोम निंग उर्द्वारा प्रबंदिक कमेटी ने नू इक लख इनाम दिता है दुशाला भी दिता है सिरोपाऊ भी दिता है ते जादगरी चेन जड़े हैं गयों पिंट कीते हैं ठीक है जी याद कर लेने जड़े इना द में में वनशन किता हुए फर तसी लाग तो इनों नोट कर ले ना है गया इनाने इक दरजन्व क्रीब किने अब safest केनन लिखिएं जी एक दर जन्दे क्रीब ठीक है जी पंजापी चे पुस्त का लिखिया ने पंदरा पुस्त का ने जी अंग्रेजी दे विच लिखिया ने ते ग्यारा पुस्त का जड़ी ने हैं अनवाद की थिया ने गिंती याद रखनी है एक कदर जंदे करीब ने पंजापी दिया पुस्त का ने पंदरा पुस्त का इना दियां अंग्रेजी दे विच ने ते ग्यारा पुस्त का इना दियां पंजापी विच अनवाद की थिया हुँ यह सगी इना देना लशबंदत जड़ी है कि यह महत्तपूरन जानकरी तो फिर वार फिर तो एक वर यापनल नों देख लेने हैं जी इना देना लशबंदत जड़ी कोश्चन पेपर देविच बंदे आ जड़ी आ सकते है आते ना बरे जड़ी है कि यह जनम बरे जानकरी है तुसे इना चंगी तरह याद कर लेना है कि अग्ये तुसे इना देना एक पॉइंट याद रखना है कि इना ने देश वांदन देना लशबंदत बहुत जड़ा डूंगा कारज कीता है अग्ये ना देखने पा महत्तपुर्ण जानकरी देविच आपने कोले पॉइंट ने न सारे पॉइंट देविच हर पॉइंट देविच एक कोश्चिन शुपया हुए है इन्हों बहुत त्यान दिना तुसी पढ़ना है ते याद करना है अग्ये देखो जेना बरे जड़े ना नू अपाधिया मिलगाने डॉक्टर ओफ लिट्रेचर दी पाधि मिलिया है प्रफेसर ओफ सिख अजम दी पाधि मिलिया है अग्ये ना ने मुखमंत्री परताप सिंग एरूंदे कैनते जड़े महत्तपुर्ण कारज कीते है पंजाब दी वंड़े ना सबंदत देश वंड़े ना सबंदत इत्ती हास कारी करन दे लिए केड़े यदिकार यान हुए मिले है किन्नी इस विदे विच मिले है इना नू तुसी चंगी तरह याद कर लेना है गया अगे न दी शेली ओओदिए इस तो बाद इनदी ओदिया जी परसेद रजणामा परसेद रजणामा इस साथ रजणामा न दिया बहुत ज्यादा परसेदे ने जादा ने चंगी तरह तो सी पेपर दे पांट आफ यू तो याद करना है नेक्स्ट आपने पुलाई अन् मां किनन केड़े केड़े सनमान जड़े हैंगी ओ मिले ते इस थी अपना जड़ा जड़ा लेक्चेर है जी ओ खतम हो जा रहे है ते क्या जड़ी करपाल सिंग को मंदेना रिलेटर जिन्नी भी महत्पुरन जानकारी सी उमें तौन दे देती है ते अगर तौन वीडियो अधरी वीडियो बनी हुए यह न तुसी लाइक कर देओं ते देना मैंनू मिलेगी मुटिवेस्चन नेक्स्ट वीडियो बनाओं द Allah